हल्दुआनी के गौलापार इलाके से अंतर राजिय बस अड़े को दूसरी जगह शिफ्ट करने का मामला अब तूल पकड़ता ज़ा रहा है। कॉंग्रस इसे बीजेपी की सोची समझी साजुष करार दे रही है। तो अई बीजेपी का हल्दुआनी वासियों को जल्थी आयस बीटी की सौगात देने का भरोसा दे रही है। गौलापार में बनने वाले आयस बीटी के लिए आठ हेक्टेर जमीन ट्रांसफर करने में तकरीबन 6 साल का वक्त लग गया है। परिवहन विभाग ने भी अब वन विभाग को ये जमीन लोटा दी है। जिससे आयस बीटी बनाने की उमीद फिर खत्म होती दिख रही है। इस पूरी प्रक्रिया में उत्राखंड के जनता की गाड़ी कमाई के धाई करोड रुपए खर्च कर दिये गया। जबकि आयस बीटी के शिलान न्यास तक करीब 2700 हरे पेड़ो को भी काट दिया गया। जून 2017 में आयस बीटी की खुदाई के दौरान नरकंकाल मिलने पर ये काम रुकवा दिया गया। और आयस बीटी दूसरी जगह बनाने की बात सरकार ने कही। कॉंग्रिस का आरोप है कि बीजेपी सरकार ने विकास बिरोधी सोच की तहट जनता की गाड़ी कमाई को बरबात कर घटिया राजनीती का उधारन पेश किया। देखें अंतराजी बस अड़ा जो था वो मानी नयांदत तिवारी जी की सोच था और मानी नयांदत तिवारी जी जो उत्राखंड में विकास पुरुष के नाम से जाने जाते थे और उन्होंने जो उत्राखंड के विकास का खाका खीचा तो उसमें उन्होंने आवशक्ता जरूरत समझी कि अंतराजी बस अड़े को यहां पर स्थापित किया जाए जिसके लिए बुह सांतरण में बहुत टाइम लगा बहुत सची वाले में फाइल दोड़ी फिर उसके बाद 2700 लगभग पेड उसमें काटे गए उसके बाद जब वो काम सुरू होने की स्थिती में आया तो बीजीपी सरकार ने एक कुंठित राजनितिक सोच के तहट उन्होंने अपना परिचे दिया क्योंकि वो विकास की परिभासा नहीं जानते है उनको यहां के जनता से छेतर के विकास से कोई लेना देना नहीं सिर्फ राजनिती कर जनता को गुम रहा कर अपनी सप्ता काबिस करना चाहते हैं तो विकास की डेफिनिशन अगर हम नेताओं से पूछेंगे भाजपा के तो विकास की परिभासा उनको नहीं आती है तो अब ये जो है फोरेश्ट लैंड जब वापिस हो रही है नहीं जगा पर अगर ये स्थापित करेंगे तो उसको कब लेंगे, कब क्या होगा जिन जो है वो बोतल के अंदर में है कुछ पता नहीं वन-विभाग के अधिकारें के मुताबिक परिवान विभाग द्वारा वन-विभाग को करीब 8 हेक्टेर जमीन लौटा दी गई है। अब सरकार ISBT के लिए करीब 10 हेक्टेर जमीन की तलाश तराई केंद्रिय वन प्रभाग में कर रही है। गौलापार में परिवान विभाग को आठेक्टेर भूमी दी गई थी आईसबीटी बनाने के लिए उचस्तर से यह नेड़े हुआ कि अब आईसबीटी को उत्राखंड ओपन युनिवस्टी के बगल में बनाया जाए तो उस परिपेक्ष में परिवान विभाग ने जो आठ हाला कि 2022 की विधांसबा चुनावों के लिए राजनीती समीकरण अभी से बनने शुरू हो कई हैं भले ही आईसबीटी बने या ना बने लेकिन आने वाले चुनाव में आईसबीटी का मुद्दा राजनीतिक दलो द्वारा एक बार फिर जनता को लुभाने के लिए इस्तम किया जाएगा ये तैह है नैनिताल सितारा जोशी की रिपोर्ट